दोस्तो आज किस वीडियो हम बताएंगे कि किस तरीके सा आ प्लैस्टोर को अपडेट कर सकते हो प्लैस्टोर के अप्लिकेशन तो अपडेट हम करते होंगे बट प्लैस्टोर को भी अपडेट करना बहुत जरूरी होता है तो चलिए बिना time को waste के वीडियो के start कर लेते हैं और साथ मैं मैं आपको application भी update करने के लिए बताऊँगा प्लैस्टोर को update करने के साथ-साथ क्योंकि जो मेरे new viewers हैं उसको मालूम नहीं होगा कि हम application को भी update कैसे कर सकते हैं जो कि आपका YouTube हो गया WhatsApp, Facebook यह सब को भी में बताऊँगा तो simple हम प्लैस्टोर को उपइन करते हैं और प्लैस्टोर को update कैसे किया जाएगा तो मैं आगे बताता हूँ पहले देखिए आपका कोई भी application है उसको आप सर्च करके भी update पर click करके update कर सकते हो जो भी आपके WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter जो भी हैं सारे दिखेंगे अपडेट पर click करके update लगा सकते हैं यह तो होगे application अपडेट करने का बारी अब चलिए हम बताते हैं कि अपना प्लैस्टोर को update कैसे कर सकते हैं प्लैस्टोर को update करने के लिए वहीं पर profile पर click करने है गाइस इसका तरीका अलग है profile पर click कीजिए बट आपको यहाँ पर setting पर click करने है setting का option दिखता है नीचे में setting पर आईए आपको about का option दिखेगा नीचे में फिर से नीचे वाले option पर click कीजिए about पर और जैसे आप about पर आचाओगे आपको just a second update का option दिख चाहेगा देख रहे हो Google Play अपडेट यहाँ पर click करेंगे तो automatic यह अपडेट हो जाएगा यह दिखेगा नहीं कि आपको इतना % हो रहा है यह दिखते नहीं है आपको सिर्फ data on रखना है 10-15 मिनिट में अपडेट हो जाते हैं तो इस बात का ध्यान रखिएगा इस तरी केसा आप यहाँ पर प्लाय स्टोर को अपडेट कर सकते हो आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें comment में जरूर बती है अगर आपका फिर भी कोई सवाल हो कोई question हो तो comment में पूछ सकते हैं thank you